सो हे गाइस, स्वागत आपका एक बार फिर से आप ही के यूट्यूब चैनल में। और आज की इस वीडियो में बात करेंगे अभी motisons jewellers लिमिटेड को लेकर। ठीक है, दो दिन हो गए स्टॉक लगातार एलसी पर एलसी दिखा रहा है और इस एलसी के अंदर जो पब्लिक है वो शेयर भी सेल नहीं कर पा रही है। सबसे बड़ी बात तो ये है, क्योंकि आपको पता होगा अभी जब एलसी लगता है तो खरीदने वाला कोई नहीं होता है। ठीक है, फिर भी यहाँ पर तो जो वॉल्यूम आई है ना अभी आठ लाख के करीब वॉल्यूम आते हुए नजर आई है, आठ लाख चौदह हज़ार के आसपास वॉल्यूम आई है, अट्ठानवे रुपये चालीस पैसे के भाव में स्टॉक आए हैं। तो ये गिरावट आखिरकार कहाँ तक होगी, ये देखो भाई पक्का कहना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, लेकिन फिर भी देखेंगे भी कहाँ तक हो सकती है। चार्ट के ऊपर भी कुछ लेवल्स नहीं निकाल सकते क्योंकि भी दो ही दिन हुए इसके आईपीओ को आए हुए, कुछ खास रिस्पॉन्स नहीं देखने को मिल रहा है, स्टॉक सीधा एलसी में लॉक हुए जा रहा है। ठीक है, तो ऐसे में डाटा वगैरह कैसा है वो सब कुछ देख सकते हैं और उन सबको देखते हुए स्टॉक में कैसे मोमेंटम रहेंगे। क्या देखो भाई, जब अगर आपने मान लीजिए नीचे के भाव से आपने आईपीओ में खरीदा है, ठीक है, नीचे के भाव तो अभी नीचे का भाव है इसका, आज का बावन वीक लो ही मिला है ना इसने, क्योंकि दूसरा दिन स्टॉक लगातार एलसी दिखा रहा है तो यही लो इसका। तो आप लोग समझो अगर जिसको आईपीओ के दौरान मिला ना, जब स्टॉक में मोमेंटम बनते हैं तो वहाँ पर आपको क्या करना चाहिए, और जिन्होंने ओपन होते ही स्टॉक को खरीदा, लालच किया, उन्हें क्या करना चाहिए। देखो भाई, जिन ओपन होते जिन्होंने खरीदा उन्हें तो नुकसान है, ठीक है, लेकिन स्टॉक एक अच्छी खासी रेंज में आएगा और वहाँ से स्टॉक में फिर से रिकवरी बन सकती है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन वो मोमेंटम कब बनेगा ये सबसे बड़ा पॉइंट है, क्योंकि देखो किसी को नहीं पता अभी कब मार्केट घूम जाए। मार्केट तो वैसे भी घूमा ही हुआ है, पूरा मार्केट एक ज़बरदस्त रैली की तरफ अपने जो कदम बढ़ा रहा है, एक ज़बरदस्त उफान पर हमारे इंडियन मार्केट हमें देखने को मिल रहा है, ऑल टाइम हाई पर हाई लगाया जा रहा है। तो चलिए अब देखते अभी motisons jewellers इसके कल के क्या कुछ मोमेंटम रहेंगे। सबसे पहले देखते हैं इसका डाटा। तो यहाँ पर आप लोग देखो जो motisons का डाटा हमें देखने को मिल रहा है एक सौ तीन रुपये पचपन पैसे प्रीवियस क्लोजिंग थी, ओपन कहाँ पर एलसी के अंदर, और यहीं पर जो स्टॉक है वो लॉक हो गया भाई। यही क्लोजिंग, यही लो, यही हाई, सब कुछ यही रहा है, क्योंकि स्टॉक ओपन इसी भाव में हुआ है। सेलिंग प्रेशर बहुत ज़्यादा हाई है। अभी के टाइम भी आप लोग देखोगे लगभग आठ लाख के करीब तो टोटल वॉल्यूम आई है अभी आज के दिन, और अभी के टाइम आप लोग जो ऑर्डर लगा हुआ ना सेलिंग के लिए वो सात लाख का लगा हुआ है। तो आप लोग खुद भी सोच सकते हो कि कहाँ से स्टॉक में तेजी बन सकती है। तो स्टॉक कल फिर से जो है इस ऑर्डर को देखते हुए एलसी के अंदर ओपन होते हुए नजर आ सकता है। और जिन्होंने देखो भाई ओपन होते स्टॉक को बेच दिया ना, उनकी वाहवाही है, वरना जो फंसे हैं ना यहाँ पर, जिन्होंने फ्रेश एंट्री ली या फिर जिन्होंने लालच किया, बेचा नहीं, ऊपर के भाव से लिस्टिंग गेन नहीं लिया, तो उन्हें यहाँ पर नुकसान ही हो रखा है अभी के टाइम तो। लेकिन फिर भी देखते भी क्या कुछ मोमेंटम इसके बन सकते हैं आगे के, और यहाँ पर डिलीवरी वगैरह भी शो नहीं हो रखी है। ठीक है, तो चलिए भाई अब देख लेते हैं इसका जो ना अभी देखो चार्ट तो इसका कुछ खास है नहीं है, फिर भी यहाँ पर अगर बात की जाए नीचे में इसके अंदर मोमेंटम आने की, तो वो 85 से लेकर आप लोग देखोगे भी 95 के बीच में संभावना बनी हुई है कि 85 टू 95 के बीच में जो स्टॉक वो फिर से मोमेंटम दे सकता है। लेकिन इससे पहले एक चीज़ समझो, देखो स्टॉक में जिस प्रकार से ये गिरावट का जो सिलसिला बना हुआ है ना भाई, अगर आप लोग देखो भी 85 के आसपास आने के बाद, 85 80 के आसपास आने के बाद अगर स्टॉक में रिकवरी बनती है तो वहाँ पे एक छोटी इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए। Because आप लोग देखो पचपन रुपये का भाव आना शेयर का, तो ये पचपन से तो नीचे जाने से रहा, ठीक है। तो अस्सी अस्सी पिचासी के आसपास अगर इसमें रिकवरी बनती है तो स्टॉक के चांस रहेंगे कि ये सौ रुपये के आसपास फिर से आए, ठीक है। ये 90 के आसपास रहता है, 90 के आसपास घूमता है तो बहुत अच्छी बात है। तो कल उम्मीद है भी, देखो पहले तो एलसी के साथ ओपनिंग हो सकती है, उसके बाद अगर रिकवरी बनी तो ठीक बात है। अदरवाइज आप लोग देखोगे भाई जिनकी होल्डिंग है, अगर स्टॉक ओपन होते ही स्टॉक में थोड़ा बहुत गिरावट के बाद रिकवरी आती है ना, तो समझो भी स्टॉक जो है ना भी एक अच्छी खासी मोमेंटम के लिए फिर से तैयार हो सकता है। अदरवाइज ये जो गिरावट है ना वो एटी, एटी फाइव तक भी आ सकती है। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना मत भूलना, ताकि स्टॉक के रिगार्डिंग कोई खबर आपसे मिस ना हो। तो कल के दिन जो स्टॉक है वो टोटल पंद्रह परसेंट ऊपर के भाव से टूट जाएगा, लगातार तीन एलसी, तो चांस रहेंगे कि स्टॉक में जो ना भी एक मोमेंटम बने कल के दिन, ध्यान रखना। And thank you for watching the video.